नमस्कार दोस्तों, अगर आप एक monitor लेना चाहते हो चीप प्राइस में अच्छा क्वालिटी को, तो ये वीडियो आप पूरा देखो दोस्तों। आज की वीडियो पे हम अनबॉक्स करेंगे zebster का ये monitor 19 इंच का है। तो चलिए जानेंगे इसके सारे स्पेसिफिकेशन, साथ ही दोस्तों हमें किस तरीके का इसमें क्वालिटी देखने को मिल जाता है, स्क्रीन क्वालिटी, स्क्रीन के ब्राइटनेस कितना देखने को मिलता है, तो सारा कुछ हम इस वीडियो पे जानेंगे। चलिए उससे पहले अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। दोस्तों हमने पिछले वीडियो पे एक monitor को अनबॉक्स करा था जो कि ट्वेंटी इंच का था, साथ ही दोस्तों सैमसंग का था। अगर आपको वो वीडियो देखना है तो आई बटन पे या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक मिल जाएगा, आप चेकआउट कर सकते हो। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इसे अनबॉक्स करते हैं zebster का ये monitor. जैसा कि आपको डिस्प्ले पे यहाँ पे देखने को मिल रहा है दोस्तों, सारा स्पेसिफिकेशन तो आपको देखने को मिलता है। ब्राइटनेस 215 निट्स का है, एचडी है, साथ ही 19 इंच का है। तो सारा कुछ हम और भी जानेंगे जब हम इसे अनबॉक्स कर लेंगे। तो चलिए हम बिना समय गवाए अनबॉक्स करते हैं इस पैकेट को। जैसे दोस्तों आप पैकेट को अनबॉक्स करोगे तो फर्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरीके का देखने को मिल जाएगा और सारे एसेसरीज आपको देखने को मिलते हैं। तो चलिए हम उन्हें साइड कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं पहला जो कंटेंट है हमारा monitor कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको मैक्सिमम देखने को मिलता है 16 वाट का मैक्सिमम इस पे पावर कंजप्शन देखने को मिल जाता है दोस्तों। साथ ही दोस्तों यहाँ पे आपको मेनू ऑप्शंस के लिए फाइव बटन्स देखने को मिल जाता है जिसे आप यूज कर सकते हो जब आप मेनू ऑप्शंस पे कुछ छेड़खानी करोगे तब दोस्तों। साथ ही यहाँ पे आपको माउंट करने के लिए स्क्रू होल्स देखने को मिल जाता है। साथ ही दोस्तों पावर सप्लाई के लिए आपको एक पोर्ट देखने को मिल जाता है। साथ ही यहाँ पे आपको एक वीजीए केबल और साथ ही एचडीएमआई केबल दोनों ही पोर्ट देखने को मिल जाता है। जब आप पीसी पे यूज करोगे तब भी और लैपटॉप के लिए भी आपको देखने को मिल जाता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों साथ ही हमें पैकेट में क्या क्या एसेसरीज देखने को मिल जाता है वो भी हम जान लेते हैं। तो जैसे आप पैकेट को अनबॉक्स करोगे तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले एचडीएमआई टू एचडीएमआई का एक केबल देखने को मिल जाता है, अच्छा क्वालिटी का ही दोस्तों, तो ठीक है, काम चलने के लिए काफी अच्छा है। साथ ही दोस्तों यहाँ पे आप पावर सप्लाई के लिए केबल देखने को मिल जाता है कुछ इस तरीके का। साथ ही आपको एक monitor और स्टैंड का एक कनेक्टर देखने को मिल जाता है कुछ इस तरीके का। साथ ही आपको एक मैनुअल देखने को मिल जाता है zebster का, कुछ इस तरीके का इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिल जाता है इस मैनुअल पे। आप चाहो तो एक बार रीड कर सकते हो। तो चलिए मैं इसे साइड में रख देता हूँ। तो चलिए अब हम monitor और स्टैंड को कनेक्टर के साथ ऐड करेंगे। तो चलिए कुछ इस तरीके से आप monitor को इस कनेक्टर के साथ कुछ इस तरीके से पुश करके कनेक्ट कर देना, तो ताकि ये अच्छी तरीके से कनेक्ट हो जाए। उसके बाद दोस्तों इसके बेस को भी कनेक्ट करना है, तो इसके बेस को कनेक्ट करने के लिए आपको कुछ इस तरीके से कनेक्ट कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पे कनेक्ट कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे monitor का एसेसरीज पुश एंड लॉक पे वर्क करता है, जैसे आप पुश करोगे लॉक हो जाएगा। तो अगर ये अच्छी तरीके से वर्क नहीं कर रहा है दोस्तों, आप टिल्ट नहीं कर पा रहे हो, तो आपको क्या करना है दोस्तों, आप स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसे थोड़ा सा ढीला कर देना है। जैसे ही दोस्तों इन स्क्रूज को हल्का सा अनस्क्रू कर दोगे तो ये अच्छी तरीके से ये रोटेट होने लगेगा और व्यूइंग एंगल को आप आसानी से सेट कर सकते हो कुछ इस तरीके से, जैसा कि आपको स्क्रीन पे देखने को मिल रहा है दोस्तों। चलिए दोस्तों हम monitor को ऑन कर लेते हैं पावर सप्लाई प्रोवाइड करके। तो जैसे आप प्रोवाइड करोगे पावर सप्लाई, यहाँ पे zebster का लोगो कुछ इस तरीके का आ जाएगा। हम लैपटॉप के साथ कनेक्ट कर लेते हैं और हम आपको चेक करवाते हैं इसकी क्वालिटी किस तरीके का है। तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हो हमने एचडीएमआई केबल के साथ हम अपने लैपटॉप को कनेक्ट कर दिए इस monitor के साथ, तो कुछ इस तरीके का आपको यहाँ पे बेजल्स देखने को मिल जा रहे हैं, काफी थिकनेस है बेजल्स में। साथ ही दोस्तों अगर आपका लैपटॉप सपोर्ट करता है 4K तो आप यूज कर सकते हो 4K पे इस monitor को, जबकि दोस्तों इसका जो रेजोल्यूशन है 4K नहीं है, HD है। तो हम दिखा देंगे आपको कितना रेजोल्यूशन है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो 4K पे वीडियो प्ले हो रहा है और काफी अच्छा इसकी क्वालिटी भी आपको देखने को मिल रहा होगा स्क्रीन पे। तो इसे आप आसानी से यूज कर सकते हो इसकी क्वालिटी पर। 250 निट्स का आपको ब्राइटनेस देखने को मिल जाता है दोस्तों इस पे, और कलर कॉन्ट्रास्ट भी काफी अच्छा देखने को मिल जाता है। दोस्तों ये जो monitor है आपको 75 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट प्रोवाइड करता है। साथ ही दोस्तों आपको 1440 इंटू नाइन का आपको रेजोल्यूशन प्रोवाइड करता है। दोस्तों यहाँ पे अगर मैं डिस्प्ले टाइप का बात करूँ तो यहाँ पे आपको एलईडी का सपोर्ट देखने को मिल जाता है जो कि एचडी है दोस्तों। साथ ही दोस्तों अगर मैं प्राइसिंग का बात करूँ तो यहाँ पे मैंने मार्केट से बाय करा था 2200 का। हो सकता है दोस्तों ऑनलाइन भी आपको ज्यादा देखने को मिले तो आप ऑफलाइन मार्केट एक बार चेकआउट कर सकते हो। दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन कॉल पर रखें ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके।